नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली हाई कोर्ट ने शुक्रवार को UCC को लेकर लगाई गई सभी याचिकाओं पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। इनमें समान नागरिक संहिता का मसौदा तैयार करने और उसे समय पर लागू करने के लिए केंद्र और विधि आयोग को निर्देश देने की मांग की गई थी। जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मिनी पुष्करना ने दलीलें सुनने के बाद कहा, भारत का विधि आयोग पहले से ही इससे निपट रहा है और हम संसद को इसके लिए अलग से कानून बनाने का निर्देश नहीं दे सकते। इससे पहले भी दिल्ली हाई कोर्ट ने 21 नवंबर को एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन की बेंच ने कहा था, मार्च में सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई से इनकार कर चुका है, अब हम कुछ नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट में वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय ने जेंडर न्यूट्रल और रिलीजन न्यूट्रल कानूनों के लिए याचिका दायर की थी। हाई कोर्ट में याचिका दायर करने वालों में भी उपाध्याय शामिल है। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि किसी कानून को बनाना या न बनाना विधायिका का काम है, यह जनता के निर्वाचित प्रतिनिधि तय करते हैं। इस बारे में कोर्ट कोई निर्देश जारी नहीं कर सकता है। केंद्र ने कहा कि याचिकाकर्ताओं ने जिन राहतों की मांग की है वे न तो कानून में और न ही तथ्यों पर टिकने योग्य है, इसलिए इसे खारिज किया जा सकता है। साथ ही याचिका में ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे यह पता चले कि प्रभावित व्यक्ति ने अदालत का दरवाजा खटखटाया है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।